वेल्कम बैक गाइज इन हैकर्स डॉम सो आज हम लेके आए हैं MS2 टुटोरियल पार्ट थरी तो स्टार्ट करते हैं तो यह हमारा पार्ट थरी है तो आज का हमारा जो है कि हमने फाइल जो पिछली बार हाइट किया था उसे कैसे वापीस लाएं तो उसके लिए हम लिखेंगे पिछली बार हमने लिखा था अट्री प्लस हैज डिरेक्टरी ने तो हमने PC का फाइल हाइट किया था उससे और आज हम उसे वापीस लाएंगे तो कैसे लाएंगे यह दिखाता हूं पहले dextro पे चलने हैं फाल्ड extro क करेंगे विछ लिए dextro पे चलने तो अब लिखना है हमने attribute- has plenty plus h डाला था तो यह माइनस h डालना है और फिर फाइल नेम PC था हमारा तो यह देखे वापिस आ गया PC का फोल्डर तो next time हमारा How to see information about system हम system की information कैसे चेक करें तो उसके लिए हम लिखेंगे system info only system info then press enter progress हो रहा तो यह हमारी सारी information आ जाएगी यहाँ पर कि हमारा system का version क्या है यह इसकी IP क्या है नेम क्या है हर एक चीज यहाँ पर show हो जाएगी बगएरा बगएरा तो next हमारा हाउ टू सी ओनली टाइम हम टाइम कैसे देखें पिछली बार हमने फर्स्ट पार्ट में देखा था कि इसमें टाइम सेट भी कर सकते हैं तो आज इसमें ओनली टाइम देखेंगे इसमें सेट करना तो लिखेंगे टाइम वरवड स्लएश फिटि यह टाइम आ रहा है सिरफ यहाँ पर कोई टाइम सेट करने के लिए पर आ रहा है तो हमारा नाक्स्ट है देट देट कैसे देखें तो डेट का भी सेम ही है, डेट फॉरवड श्लैस टी, तो इसमें भी ओनली डेट ही दिखेगी और कुछ नहीं, यह देखिए ओनली डेट दिखे रही है, ओके, तो नेक्स्ट है हमारा, how to clear the screen, हम screen कैसे clear करें, तो उसके लिए हम लिखेंगे CLS, then press enter, आपको मैंने पिछली वीडियो में भी बताया है, कि कैसे होता है, यह देखिए, clear the screen, clear screen, ट्री भी बनाना बताता हूं आप लोग को, तो हम अभी desktop है, तो इसलिए desktop के बारे में बता रहा है, ट्री में only, छोटा सा tree बना है, तो हमने जीचीज का tree बनाना है, उस directory में चल जाए, उस folder में चल जाए, तो यह उसकी information बता देगा, कि इसके अंदर क्या-क्या पड़ा, जैसे हम एक folder back चलते है, user ID में आगे, तो user ID में देखिए, यह tree बन कि यह, दिखा रहा है कि क्या-क्या हमारे folder में, user ID में हमारे क्या-क्या है, ओके, तो next हमारा, how to close MS doors, how to close MS doors, ओके, तो इसके लिए लिखेंगे, exit then press enter, exit then press enter, ओके, हो गया, तो यह थी हमारी part 3 की वीडियो, और simple basic commands की वीडियो, तो part 1 और part 2 जिनों नहीं नहीं देखिया, वो लिंक description में दिया हुआ, उसमें जाके देख सकते हैं, और चैनल को subscribe ज़रूर करे, अगर आप लोग चाहते हैं मैं और commands की वीडियो जबनाओ, तो comment ज़रूर करे, thank you,